बाप तेजाब से मारता था, बेटा गोलियों से मरवाता था। बिहार में एमएलसी कैंडिडेट पर एके सैंतालीस से फायरिंग, एफआईआर में शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा का भी नाम। ओसामा, जी हां, ओसामा साहब एक बार फिर चर्चाओं में हैं। शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा साहब के RJD में शामिल होने की खबरें अब तेज होती चली जा रही हैं, लेकिन आखिरकार कौन हैं ओसामा साहब और शहाबुद्दीन के नक्शे कदम पर किस तरीके से वो चलते नजर आ रहे हैं। बिहार के कुख्यात अपराधी और राष्ट्रीय जनता दल से पूर्व सांसद mohammad-shahabuddin की जेल में मौत के बाद उनका बेटा अपने अबू के कदमों पर चल रहा है। बिहार में हुए ए के सैंतालीस से हुए हमले के बाद लोगों के जुबान पर यही बात आ रही है। शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा साहब पर आरोप है कि उन्होंने बिहार के सीवान से विधान परिषद उम्मीदवार की गाड़ी पर खतरनाक ए के सैंतालीस से लगभग डेढ़ सौ राउंड गोलियां बरसवाई थी, जिसमें एक शख्स की मौत हुई और कई घायल हुए। एमएलसी प्रत्याशी रईस खान ने इस संबंध में सीवान के हुसैनगंज थाने में शिकायत दर्ज कराई है। इस मामले में ओसामा सहित आठ लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। दी गई शिकायत में मोहम्मद रईस ने कहा कि वह एमएलसी चुनाव के लिए हुए मतदान के दिन अपने समर्थकों के साथ घर लौट रहे थे। इसी दौरान रास्ते में ओसामा ने उनके वाहन पर अंधाधुंध फायरिंग करवाई। इस फायरिंग में विनोद यादव नाम के एक शख्स की मौत हो गई। रईस ने अपनी शिकायत में कहा कि काफिले में उनके साथ चल रही गाड़ी के ड्राइवर हसम अली खां, उनके साथ बैठे तेग अली खां सहित कई लोगों को गोलियां लगी। हालांकि अपने दर्शकों को हम बता दें कि जेल में शहाबुद्दीन की मौत के बाद ओसामा को उनका राजनीतिक वारिस अब माना जा रहा। हालांकि उनकी अम्मी heena shahab भी राजनीति में सक्रिय हैं, लेकिन शहाबुद्दीन की मौत के बाद जिस तरह के बिहार के नेताओं का ओसामा से मिलना जुलना शुरू हुआ है, यही कयास लगाए जा रहे हैं कि शहाबुद्दीन की स्याह विरासत को वो छोड़े छोड़ेंगे नहीं। और सीधे तौर पर अपने दर्शकों को ये भी बता दें कि खबर ये भी सामने आ रही है, जिस तरीके से शहाबुद्दीन के बेटे ओसामा की अगर बात करें तो आपराधिक मामले में उसका बड़ा हाथ है। इसके साथ ही हथियारों के साथ में अवैध डीलिंग और तमाम गुनाहों में ओसामा का सबसे बड़ा हाथ बताया जाता है। और सबसे बड़ी बात यह भी है कि ओसामा पर कई तरह के मुकदमे भी दर्ज हैं। हालांकि ओसामा साहब की एंट्री जिस तरीके से अब RJD में होती नज़र आ रही है, उसके बाद माना जा रहा है कि क्या RJD बिहार के विधानसभा चुनाव में कोई करिश्मा कर पाएगी। लेकिन फिलहाल ओसामा अगर पिता शहाबुद्दीन की राह पर हैं तो क्या बिहार में एक बार फिर से अपराध की दुनिया चरम पर दिखती नजर आएगी? और क्या RJD से बड़ी ताकत अगर ओसामा को मिलती है तो क्या शहाबुद्दीन जो काम किया करते थे बिहार में वही ओसामा करेंगे? क्योंकि ओसामा का बैकग्राउंड भी आपराधिक गतिविधियों में दर्ज है और अपराध की दुनिया में ओसामा अपने आप में एक बड़ा नाम है।